नमस्कार विद्यार्तियों आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल आर्पिय सिवित नवीन सेनी में स्वागत है विद्यार्तियों हम पढ़ रहे थे भारत की जो जियोग्राफी है वो और इसके अंतरगत आज अपना पार्ट नंबर 4 है चोता पार्ट है और जो पाँच वा पार्ट है वो आज साम को ही मिल जाएगा आपको तो ये पार्ट नंबर 4 है ठीक है और जो अपना पहला पैला टोपिक चल रहा था वो भी complete नहीं हो आए ये चार पार्ट के अंदर complete होगा जो भारत का भोतिक परीचे topic है ना भारत का भोतिक परीचे इसका ये अंतिम पार्ट है इस चोते पार्ट के अंतरगत ये आपका भारत का भोतिक परीचे है वो complete हो जाएगा और उसके बाद में जो अपन इसका जो दूसरा topic है वो उठाएं तो इन पर हम चर्चा करेंगे बाद में पेले भारत का भोतिक परीचे जो चल रहा है इसका part 4 complete करते हैं ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं देखे विज्यारतियों आज हम पढ़ेंगे लक्षदीप के बारे में वगेरा लक्षदीप से शुरू करते हैं पिसले वीडियो तो complete है आपका और ये लक्षदीप तो लक्षदीप है इसकी जो राजदनी है जो इसकी capital है उसका नाम है कवारती कवारती इसकी क्या है capital है आप बस ध्यान से समझना सब कुस notes में लिखवाए कवारती है वो आपका इसका capital है ठीके और लक्षदीप है वो परबाल भिती द्वा तो देखो लक्ष द्वीप में ये ऐसे ऐसे चोटे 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 द्वीपों का सम्मू है और ये किस के द्वारा निर्मित है ये द्वीप है वो ये परवाल भिति के द्वारा जो निर्मित द्वीप है उनका क्या है सम्मू है अब देखो इसमें एक 8 8-degree channel भी है, देखो, जैसे ये 8-degree channel है, और इसके न्हीं चैनल है तो आट डिगरी channel है और 2-degree चैनल है, तो वो किस-किस के बीच में है, तो मीनि काई और माल दीगरी चैनल है, तो जो जो इसके उपर ही होगा, तो जो 9-degree channel है, वो आपके लक्शे दूप, लक्षे द्यूप और मिनी काई के बीच में हो गया है समझ मैं आई बात जैसे यह नोट्स हो मैं हलांकि यहां पर बनाया हुआ है मैं भी बताता हूँ मैं आपके थूप आपके यह रहा काँ बनाया हुआ है यह रहा यह ऐसे है देखो यह आठ डिग्री चैनल है आठ डिग्री चैनल है वो तो किसके बीच में मिनी काई और माल दीव के बीच में और उपर यह लक्षे द्यूप वाल आ गया परवाल भित्ती काई यह द्यूपों का समूँ तो यह लक्षे द्यूप और मिनी काई इसके बीच में है 9 Degree Channel और Minikai और Maldiv के बीच में है 8 Degree Channel ठीक है। इसको इस प्रकार से अब बैप notes में पूरा पढ़ लेंगे ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं देखी एक अपने भारत और स्रिलंका के बीच में भारत और यह जो स्रिलंका। देखो ये इंडिया का मेप है इधर, अब मैं किस चीज के बारे में बखान करने जा रहा हूँ, पाक इस्ट्रेट के बारे में, तो अब अपन भारत और स्रिलंका से जुड़ी हुई चीजें पढ़ेंगे, देखो अंडमा निकोबार पढ़ लिया, लक्षदी पढ़ लिया, अब भारत का स्रिलंका के साथ अटेश्मेंट है, वही पढ़ लेते हैं, तो इसमें एक है पाक इस्ट्रेट, भारत और स्रिलंका का अटेश्मेंट पढ़ रहे हैं, और इसमें पहली चीज है पाक इस्ट्रेट, तो पाक इस्ट्रेट क्या है, इसे पाक जल डमरू भी कहते ये पाकी स्टेट है ठीक है और क्या है ये तमिल नाडू और जापना प्राइड वीप है के मज़ ये है ठीक है तो तमिल नाडू में इधर क्या है तमिल नाडू और इधर जापना प्राइड वीप तो इनके बीच में है ये तो ये चीज़ भी आप दिहान रखना वैसे और ये तमिलाडो शिलंका के में जी इस्तित है और ये आदम ब्रिज का हिस्सा है जिसे अपना आदम पुल ये आदम ब्रिज है ना ये किसका हिस्सा है बताओं पंबन द्वीप का किसका हिस्सा है पंबन द्वीप का हिस्सा है ये आदम पुल आदम ब्रिज जो बोलते हो हमे Professor पंबन दिईब पर इस टीज वर जो दक्षिन पूरु इसा है उसमें स्य लंका से पेले भारत का अंतियम गाह आता है तो स्य लंका से पेले और उसका नाम है धनुष्ष कोणी तो इसको भी होड़ा सा साय जगो अब देखिए खाडी किस चीज को बोलते ये भी बता देता हूं कि आपके दिमाग में कि खाड़ी किसे बोलते हैं तो तीन ओर से जो गिरा हुआ जल शेतर होता है उसको खाड़ी बोलते हैं तीन ओर से गिरा हुआ जल शेतर तो अभी तक अपने जितना पढ़ा उसको एक बार नोट्स में देख लेते हैं तो आईए नोट्स में देखते हैं यहां से शुरूए अ चैनल है वो मिनिकाई और माल द्यूप के बीच में है और जो नो डिक्री चैनल है वो मिनिकाई और लक्षे द्यूप के बीच में इस चीज का भी आपको थोड़ा सध्यान रखना है आगे बढ़ते हैं आगे है भारत और शिलेंका के मज़्य तो एक पाक इस्टेट है जीसे पाक जल डमरू मज़्य और पाक जल संदी भी केते हैं ये भारत और शिलेंका के बीच में तमिलनाडू और जापना प्राइद्यूप के मज़्य और आदम पूल जो आदम ब्रीज है वो तमिलनाडू औ जिश्तिते और पंबनद्वीप है न वो आदम ब्रीज का ही हिस्सा है और रामे सुरम है वो पंबनद्वीप पर इस्तिते पंबन दीप के दक्षिन पूर्वी हिसे में स्रिलंका से पहले जो भारत का अंतिम गाव में वो दनुष को डिये ये द्यान रखना है इंपोर्टेंट है और आदम ब्रीज के उतर में पाक की खाड़ी वे दक्षिन में मनार की खाड़ी है मतलब आदम ब्रीज का जो उतर डाइरेक्षिन है उसमें पाक खाड़ी आएगी और दक्षिन की जो डाइरेक्षिन है उसमें मनार की खाड़ी और खाड़ी तीन ओर से गिरा हुआ जल शेत्तर होता है ठीक है अब थोड़ा से यहां पर देख लेते हैं यहां से आपको समझना जाएगा देखो यह पूरी बंगाल की खाड़ी है इधर यह अपना तमिलना डू तो यह बात कैसे है देखो इसको यहां मेप में समझना है यह ठीक ऐसे है यह वाला भाग कौन सा है देखो यह वाल कौन सी बताओं ये है पूरी ये वाली ये बंगाल की खाड़ी ऐसे ठीक है अब ये बीच में ये पाक इस्टेट और इधर बताओं इधर ये पाक इस्टेट ऐसे ठीक है और ये तमिलाडू के इस तरफ ये जापना प्राइद विप है न तो ये जापना प्राइद विप धनुशकोडी और यह इदर मनार की खड़ी तो अपने उपर लाइने लिखी वी थी देखो एक लाइन ये लिखी वी थी कि पंबन द्वीप के दक्षिन पूर्वी हिस्से में श्रिलंका से पेले भारत का अंतिम गाउं धनुशकोडी तो इदर आईए बाप एक सेकंड ये प पंबन द्वीप के दक्षिन पूर्वी हिस्से में ठीक है दक्षिनी और पूर्वी दक्षिनी पूर्वी हिस्से में ये दनुशकोडी यह यह आदम पुल है ये रामेसुरम है और ये पंबन द्वीप है ठीक है इसको इसे समझ लेना बाकी ये नोट्स मिल जाएंगे आप को PDF के रूप में आप इन में से इसका प्रिंट निकाल के एक एक चीज समझ सकते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं भारत में वर्तमान में कुल कितने राजिये हैं 28 राजिये हैं और आठ के अंदर आठ बंगला देश के में दिए जो रेका लगती है उसे और Red Clip रेका बोलते में सर्च लेड़ क्लिप थे उनके द्वारा 1937 मैं 24 और 17 अगस्त 1937 में इस सिमा का क्या किया गया था नेतरान किया गया क कब 14 17 cur अगस्त दाले इसको अब देखो यह रेड़ क्लिप रेखा भी देख लेते हैं अपने मेप पर थोड़ी सी अब यह कंप्लीट हो गए अपने स्री लंका के साथ इतना ही है अपना टॉचिंग हो ठीक है अब देखी इधर इधर समझते हैं अब देखो एक तो यह रेखा यहां से लेकर यह देखो यह भारत और बांगला देश ठीक है भारत और बांगला देश के साथ यह जो वोडर बन रहा है यह वाला और एक यहां से सुरू है यहां से लेकर गुजरात यह राजस्तान राजस्तान से लेकर यह पंजाब पंजाब इधर से सोरी यह जम्मू से आगए यह दोनों रेखाएं हैं सोरी एसे मिट केसे गया एक सिकेंड उपना तो यह जो रेखाएं हैं यह दोनों के दोनों क्या कहलाती यह रेड़ क्लिप अब इनको रेड़ क्लिप दोनों को रेड़ क्लिप क्यों बोलते हैं आपको पता है पहले बांगला देश से वह पाकिस्तान का इसा था और इसे क्या बोला जाता था पूरी भी पाकिस्ता ठीक है ना तो इस वज़े से इन दोनों कोई रेड़ गलिपी बोलते हैं अब देखो और कौन-कौन सी रेकाई क्या क्या है मेक मोहन रेकाय है वो भारत और चीन के मज़े है और तो 1914 में सर हेंडरी मेक मोहन दोरा इस रेका का निड़दारन किया गया था भारत और चीन के मज़े तो थोड़ी मेप में देख लो देखो मेप से बहुत अच्छा समझ में आता है दिमाग में इमेज बन जाती एक ने कमेंट करके जरूर बताना अब देखो जैसे चाइना है अब यह चाइना का बोटर लगेगा न तो देखो इधर यह यह यहां पर लग जाएगा और फिर यहां पर वापस लग जाएगा अरुणा चल पर देख कि इधर इधर तो बुटा न गया तो सिक्य में लगेगा अरुणा चल पर देख में लगेगा इधर उत्राकंड, हिमाचल परदेश, इधर लड़ाख ऐसे लगेगा तो यह चीज क्या क्या लग थीए आपके यह जो चीज होती है एक दो तीन यह चा तो चलिए एक सेकेंड रुकना अपन वापस आते हैं अब यहां तक थे अपन अब आगे आती है डूरंड रेखा यहां तक पढ़ लिया अब डूरंड रेखा तो यह अठारा सुचिन में में सर मोटिमर डूरंड द्वारा भारत और अफगानिस्तान के मज्जे थी तो भारत इतना ही लगता है अपना यह लगता है ठीक है तो यह जो रेखा होगी यहां से तो वो क्या कहलाईगी आपकी यह डूरंड रेखा कहलाईगी और पीओ के होता है पाक अधिकरत कस्मीर ठीक है पीओ के पाक अधिकरत कस्मीर यह किसको बोलते हैं तो देखो पहले कस्मीर का जो राजा था उसने कहा था कि मैं पाकिस्तान में मिलूँगा कि बोले जा भई पाकिस्तान दों मिल अलंकि इसको रोख नहीं का कॉस सिसका लेकिन फिर भी गया लेकिन सरदार वलब बाई पटेल नेर कापी प्रियास के लेकिन ये फिर भी चला गया फिर उदर क्या हुआ ओतंगवादी इर गुस्पे एटियर उन्होंने अपना जोर जमना शुरू किया तो इसने बोला कि नहीं नहीं मैं इधर आउंगा वापस आउंगा भ अंदर गुस्थ चुका हूं जैसे मैं यहां से शुरूआ रितना अंदर गुस्थ चुका हूं तो यह एडिया मेरा है और पाकिस्तान आज भी इस पर हग जताता है और इसे ही पी ओके का जाता है ठीक है और भारत के सोड़ा राजियों और दो केंदर सासित पर दिशों की इस तल्य शीमा पड़ो सिदेशों के साथ लगती है कैसे इसको भी मेर में समझते हैं देखो एक मिनट मैं पानी वगएरा पीता हूं तब तक मैं आप से पूस्थ आओं कि जैसे कमेंट वगएरा आप जरूर करके बताया करो कि आप कंटेंट वगएरा कैसा लगता है ताकि क्वेश detto कि जो इस तल्य शीमा है वो पड़ो सिदेशों के साथ लगती कैसे तो आभी वो सौरा राज्य भी देख लेथे और वह बताते हैं को कैसे कैसे लगती है इस तल्य सीमा ञंप सरू करते हैं तो इसमीर करते हैं साफ़ देखो जैसे मैंने यहाँ से कर लिया इसको पूरा ये रब कर देते हैं अब अपने देखना सुरू करते हैं कि कौन-कौन से राजिक कैसे-किसे लगते हैं तो देखो सब से पहले यहाँ से शुरू करते हैं ठीक है? पढ़ो सीदेशों के साथ तो नमबर एक त्रिपूरा की सिमा लगती है बांगलादेश के साथ नंबर दो नंबर दो पर आता है अपना मीजोरम तो देखो मीजोरम के इधर बांगलादेश से लगेगी इधर मियामार से लगेगी दो नंबर तीन पर मानिपूर नंबर चार पर नागालेंड नमबर पांच पर है अरुना चलपरदेश नमबर छे छे पर आसाम है क्यों? क्योंकि आसाम की यहां बांगलादेश के साथ भी लगती है और यहां पर दो बार लगती है बांगलादेश के साथ तो छे और नमबर साथ पर यह मेगाले भी है । नमбर नो पर है आपके परस्चिम है पास्टेर मंगाले की बांगला पास्टेर के साथ सिंमा लगती है 8 सिंक्ममा लगती हैश uh 9 यह हो गे आगे देखो दस नमबर पर आता है बिहार अब देखो ये इनकी सब की इस्तलिय सिमा जल्य सिमा नहीं है देखो पर्षे मंगाल की इस्तलिय सिमा लग रही है ये सब की इस्तलिय सिमा लग रही है अब देखो दस नमबर पर बिहार की लग रही है नेपाल के साथ 15 पर आप गुजराद देख लो और 15 पर देख लो आप पंजाब तो इन की किस के साथ सिमा लग रही है इन 15 राजियों के जो इसते लिए सिमा लग रही है वो पडूसी देशों के साथ लग रही है अब अब जो केंदर साशित पर्देश है कौन अब आप बोलोगे कि सर ये महराश्टर की वगेरा रिये तो ये जो चीजे हैं ये जो इंटरनेशनल बाउंटरी है बाकी की जो भी तो ये क्या होती है ये पूरा ये क्या है इस तलिय नहीं है ये जल्य शीमा है ये श्रिलंका के साथ रही दर लगती हो ठीक है न तो इसे ये वाला एक त्रिपूरा दो मिजोरम तीन मनिपूर चार नागलेंड पांच अरुनाचल परदेश छे आसाम और जो सात्वां है वह मेगले तो ये सेवन सिस्टर है और आप ये चीज जरूर से जरूर ध्यान में रगना कि ये सिकम है वह सेवन सिस्टर का इसा नहीं हर बा बाप का बांगलादेश और एक इधर है नेपाल तो इसके बीच में ये पत्ला सा है एकदम मतलब इसको यदि यहां से कट कर देना तो ये पूरा का पूरा हिस्सा है ये भारत से अलग हो सकता है तो ये जोड़े रखता है भारत को पूर विराजियों सेवन सिस्टर से तो और परसिम अमंगाल के सिलिगुडी शेतर में 20 किलो मेंटर चोड़ी संक्रि कुरूंक है 20 Sum — 22 किलो मुंटर चोड़ी वह संक्रि कम और शेवन स्सक्रि को स संक्रिक चुड़ी जियना क्भा है इसको सिलीगूढी कोरिडूर भी का जाता है, ये भी ज्मुकिस्मिर। आगे देखो seven sisters बारत के साथ पूरी उराजी असम अरुना चल परदेश नागालेंड मानिपूर मिजोरम तरीपूरा मेगाले ये map असम की सिमा अन्य छे sisters के साथ लगती है ये बात बिलकुल तकड़ी बात है देख लो ये आसाम है तो देखो नंबर एक मेगाले नंबर दो त्री पूरा के टच होता है नंबर तीन मिजोरम नंबर चार मनिपूर नंबर पांस नागालेंड और नंबर छे रुना चल परदेश तो ये एक sister AC है जो बाकी 6 sister के साथ क्या है टच में है आगे एक सेगेंड अब देखे आगे ये चिकन ने किसको बोते है नेपाल और बांगला देश के में जी परच्चे मंगाल राज्य के सिलिगूरी शेतर की 22 किलोमेटर चोड़ी वे संक्री बूपटी जो 7 sister को सेष भार भी का जाता है आग देखillon है अन्तस्त राज जी किसे के थे जैसे वपफर state केथे तो एसे छोटे देष जो दो सकति शाली देषों के मजिश्तित होते हैं, उनको बोलते हैं अन्तस्त राज जी वपफर state ये sandwich आरए चार में दब्पर राजायर एक तरप से समूंदत रह जा ये इसतिल रूद होते है, मतलब इनके दोनों और क्या होती है? जमीन. इधर भी कोई सूपरपावर कंट्री है, इधर भी कोई सूपरपावर कंट्री है, और बीच में ये दबे होया रहते है, लेंड लॉक्ड. ठीके? नेपाल और बुटान ऐसे ही दो अंतस्तराजिय हैं, जो कि भारत और चीन के मज़़ी है, कैसे, देखो, अब इधर क्या है, इधर देखो यह तीन शैड तो है इंडिया, ठीक है, इंडिया यह एक मौस्ट शूपर पावर कंट्री, और इधर है चाईना, ठीक है, और दोनों यह और क्या है, लेंड है, मतलब जमीन है, पानी नहीं है ठीक है दोनों और जमीन है और इन दोनों के बीज में ये सेंडवीच की तरह दबा हुआ है तो इसे बोलते हैं इस तलरुद राज है ठीक है आई बात समझें आप देखे आगे है अगला है ये भारत में 19 तो टोटल राज है और चार के अंदर सासित परदेश है लेंड लो इसे से आपको पता रहेगा कि 19 राज्य और चार के अंदर सासित परदेश कों से जो जमीन से जुड़े हूए है मतलब दोनों और जमीन लगती है उनके जल नहीं लगता तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ चार के अंदर सासित परदेश तो देखिए एक बार इसको मिटा देते हैं आराम से सीखिए और वीडियो में अंतर तक बने रही है देखो नमबर एक जमुकस्मीर नमबर दो लदाक और नमबर तीन तीन नमबर पर आती है आपकी दिल्ली ठीक है तो तीन नमबर पर यह आ गई यह रही दिल्ली और नमबर चार पर आती है यह आपके केंदर सर्शित परदेश है जो कि लेंड लोगड है देखो इनके चारों और जमीनी जमीने पानी नहीं आगी बात अब 19 राज ये कौन-कौन से उनके बारे में भी थोड़ा सा देख लीजिए तो लेंड लोगड होने चाहिए ठीक है और मतलब पानी नहीं होना चाहि ठीक है और इसके अलावा आप कौन-कौन सा लोगे एमपी लेलो 7 ठीक है बिहार लेलो 8 जारखन 9 अचातीस कट 10 और इसके अलावा तेलंगाना 11 तेलंगाना 11 हो गया और और कौन सा है लेंड लोगड में गयारा इधर से हो गये और इधर आसाम है बारा और अरुना चल और इसमें लोगे, आप, अरुणा चलब पर्देश, या गया, मनीपूर, मनीपूर ले लो, पंद्रा, सिक्किम आ गया अपका सोला, तो देखे, एक बार में वापस बोलता हूँ, देखे, एक राजस्तान है, ठीके, राजस्थान राजस्थान आ गया पंजाब आ गया हिमाचल पर्देश आ गया ये रहा हिमाचल पर्देश उसके बाद में उत्राखंड आ गया और यूपी आ अपना ये हर्याना आ गया सोरी हिमाचल पर्देश ये ये उत्र पर्देश है और ये मज्य पर्देश आ गया तो यह सारे आगे मनिपूर मिजोरम तरीपूरा वगेरा सब ले लिए तो यह सब किसमें आगे टोटल एक सेकंड रुपना मैं वापस लगाता हूं इनको मुझे लगता है कि इन में से एक दो कोई मिस कर रहा है ऐसे ऐसे कैसे हो रहा है टोटल उनीस होंगे न तो देखो मैं तीन नमबर पर हिमाचल परदेश और चार नमबर पर है आपके उत्राखन पांस नमबर पर है आपका यूपी छे नमबर पर है आपका बिहार और साथ नमबर पर है आपका इदर सिक्किम आठ नमबर पर है असम नो नमबर पर है मेगाले यहां पर यह नो नमबर पर मेगाल दस नमबर पर है आपका अरुणाचल परदेश ग्यारा नमबर पर है नागालेंड बारा नमबर पर है मानिपूर और तेरा नमबर पर है आपका ये मिजोरम और चवदा नमबर पर है आपका ये त्रीपूरा ठीक है और 15 नंबर पर आपका आता है ये हरियाना 16 पर MP ठीक है 17 पर ये 36 कट एंड 18 पर है जारकंड और 19 पर है ते लंगाना यलो अब देखो इनके कहीं पर भी पानी टच नहीं होता है इनके बोर्डर में पानी टच नहीं होता है बाकी 19 राजे से और 4 के अंदर साशित 20% जो इनसान है आबादी है वो भारत में निवास करती है इस हिसाब से भारत की दुनिया में 2nd rank है ठीक है फर्स्ट नंबर पर अभी चाइना विराजमान है चंसंक्या के मामले में ठीक है तो ये चीज है और देखिए भारत के 5 राज्ये ऐसे हैं और 2 केंदर साशित परद जो कोई बी अंतरास्टी शीमा नहीं बनाते है तो नंबर 1 किये नमबर 2 पर आप ये जहारखंड देख लो ये जहारखंड ऐसा राज्ये है जो किसी के साथ इंटरनेश्पनल बाउंडरे नहीं बनाता नंसने पर MP देख लो, MP के कोई दुखड़ा ही नहीं है, ये इदर बीच में बेठा है आपका आराम से, ठीक है, तो ये इदर MP है, तीन, और और देखिए, और आपको देखने को मिल जाएगा जैसे तेलंगाना है, तेलंगाना कोई इंटरनेशनल बोर्टर नहीं बनाता है, नमबर और आपको ऐसा ही कुछ देखना हो, तो देखो जैसे 36 कड है, ये रच 37 कड, तो ये 36 कड है, पांच, तो ये पांच राज्येसे हैं, जो कहीं पर भी इंटरनेशनल बोर्टर नहीं बनाते हैं, तो इस चीज का भी आप विसे इस त्यान लखिएगा, ठीक है, और दो राज् गुजरात, इस तल्य शिमा, जैसे ये गुजरात है, ये इस तल्य शिमा भी बनाता है, और ये तट्य शिमा भी बनाता है, तट्य शिमा मतलब जो पानी का बोर्डर भी, तो देखो ये पानी का बोर्डर भी टच कर रहा है गुजरात के, मैं बताता हूँ अभी आपको ये रेड गलर में ये रेड गलर में देखो ये पानी वाला और ब्लू गलर में देखो ये और ऐसे ही पर्ष्टी मंगाल है पर्ष्टी मंगाल इधर देखो ये पानी वाला और इधर ये जमीन तो दो राजियेस हैं जो जलिये और तट्य शिमा दोनों बनाते हैं ठीक है तो ये इसके अलावा आपको और क्या-क्या देखने को मिलेगा इसमें ये सब नोट्स बने हुएं आप बस आराम से समझी आपको बस आराम से समझना की आखिर चीज क्या है अब देखो तर्टिय शीमा कौन-कौन से राजी बनाते हैं नबर एक कुजरात बनाता है नबर दू मारास्टर बनाता है तर्टिय शीमा जो पानी के साथ नंबर तीन नंबर पर गोव आजाएगा इदर बीच में चोटा सा नंबर चार पर आजाएगा आपका कर्णाटक नमबर पांच पर आजाएगा जैसे ही थोड़ा नहीं से चलेंगे अपना ये केरला और नमबर छे पर आजाएगा आपका तमिलाडू नमबर साथ पर आजाएगा आंदर परदेश और नमबर आठ पर आजाएगा ओडिसा और नंबर नो पर आजाएगा आपका पस्ची मंगार ये नो राज ये ऐसे हैं जो कि क्या बनाते हैं तर्टिय सीमा बनाते है और दो केंदर सासित परदे से हैं जो कि तर्टिय सीमा बनाते हैं तो एक तो आपका आजाएगा पूड़ुचेरी तो पुडकेरी यह वो भी क्या करती है जो आपके सिमा बनाती हे केंदरशासित प्रदे से यह तर्टिया सिमा बनाती है और दादर नागर हविली और दमन और दीव हैं तो इनका भी आपको थोड़ा जंड रखना अब देखिए सरवादिक तट्ट्य हिमा बनाता है अपना गुजराध की सबसे ज़ादा लंबी तट्ट्य शिमा है जिहां रखना और सबसे कम जो तट्ट्य हिमा बनाता है वो गोवा बनाता है क्योंकि गोवा खुद ही चोटा सा, देखो इतना सा पैन गुमाया तब तक नीचे चिप गए तो इसे है तो इनका क्रम भी लिखावा है कि सब का किस का ज़्यादा उसका किस के बाद में तो ये तो सिधा नोट्स में मिल जाएगा अब ठीक है और भारत की जलिय सीमा से जुड़े हुए देश कितने हैं साथ देशे से हैं जो भारत की जलिय सीमा से जुड़े हुए है तो इनको मैं आपको गूगल मेप में बता दूँगा अभी अपन इन चीजों को नोट्स में पढ़ते हैं तो देखो राजस्तान, पंजाब, हरियाना ये मैंने ये 19 राजियों के नाम बताए थे और ये चार जो यूनियन टेरिटरी बताई थी जो की क्या है लेंड लोगड है मतलब जमीन से जुड़ी वे पानी टच नहीं करता है और विश्वे की कुल जन संके का साड़ा सत्रे परसेंट भारत में निवास करता है और इस हिसाब से भारत का दूसरा हिस्तान है फ़र्ष नमबर पर्चीन है पांच राजिये और दो केंदर साशित परदेश इसे हैं जो के अंतराश्ट शिमा नहीं बनाते है तो दिल्ली और चंडिकट और बाकी के ये पांच राजिये जो केंदर राश्ट शिमा नहीं बनाते है इस तrif लिए और तत्यच शिमा बनाने वाले दो राजिये गुजरात और परच्छे मंगाल और भारत की मुख्य भुमी की तत्यच शिमा नो राजियों और दो केंदर साशित परदेशों को लगती है तो नौराजी बताएं मैंने ये जिनके साथ क्या लगती है भारत की तर्टी शीमा लगती है और ये दो केंदर साशित परदेश हैं पुड़ू चेरी डादर नागर अवेली और दमनो और दीव ठीक है सरवाद 13 शीमा गुजराद की लगती है और सबसे जो कम है वो गोवा की लगती है तो देखो नमर एक गुजराद की लगती है गुजराद के बाद में सबसे ज़दा अंदर परदेश की उसके बाद तमिलनाडू की उसके बाद महाराश्टर की उसके बाद केरल की उसके बाद श्रिलंका थाइल लेंड इंडोनेशिया ये भारत के साथ क्या बना जल्य सीमा के दुवरा जुड़े गए है तो इसका भी आप थोड़ा सा ठ्यान रखना तो कुछ तो देखो मेप में दीख जाएगा जैसे ये स्रिलंका है ये भारत के साथ क्या है जल्य सीमा से पाकिस्तान पौर पाकिस्तान इदर गुजρά अटार, ये पूरा पाकिस्तान बोल्टर लगते है तो ये जलिय सीमा से जुड़वाए म्यामार ये इदर देख लो जलिय सीमा से ठीके और ये बांगला देश है तो मांगला देश का भी आप देख सकते हो मेहप में यह रा बांगला देश यह देखो इधर जली सीमा टच हो जाती है ठीक है तो ऐसे आप यह जली सीमा टच कर जाती है तो इस परकार से पाकिस्तान का बता दिया आपको स्रिलंका का बता दिया बांगला देश का बता दिया मियामार का बता दिया यह माल दियू थाइलेंड और मेप में यहां पर बनाए हो नहीं है मैं बाद में बता दूँगा और देखिए उत्तर परदेश एक ऐसा राज्य है जिसकी सरवादिक आठ राज्यों और एक के अंदर सरसित परदेश के साथ सिमा लगती है तो देखो मेप में देखिए यह रह यूपी यूपी के आठ राज यह कौन से लगते हैं एक नंबर दो नंबर तीन नंबर चार और नंबर पांच नंबर छे और नंबर शाथ ये कौन सरस्वादिक हो गया है यह इमाचल परदेश इदर थोड़ इसी लगती ऐसे तो यह आठ तो उत्राखंड, हिमाचल पर्देश, हरियाना, राजस्तान, MP, 36 गड़, जारखंड और बियार इतनों की लगती है और एक बोर्डर लगता है दिल्ली, ये केंदर शाषित पर्देश का जो की क्या है आपकी दिल्ली है ठीक है तो दिल्ली का बोर्डर भी इसको टच करता है तो ये चीज है अपने देख लिए उत्राखंड, हिमाचल पर्देश, हरियाना, राजस्तान, MP, 36 गड़, जारखंड, बियार, केंदर शाषित पर्देश में दिल्ली और MP के साथ इसकी सरवाधिक सीमा लगती है ठीक है और हिमाचल पर्देश के साथ इसकी सबसे कम लगते है तो इमाचल पर्देश का दिखाई देई रहा है मेप में देखो ये इतना साथ हो जुड़ा होगा है नाम-नाम का इंदीरा पॉइंट क्या है जैनाम इंदीरा पॉइंट तो आपको पता है यह छे डिग्री चार मिनट पर जो यह पॉइंट है इसको पिगमेलियन पॉइंट और पार्सन पॉइंट भी केते हैं अरुनाचल परदेश में सूजदे गुजरात से दो गंटे पेल होता है तो अरुनाचल परदेश सबसे पूरो में है यहां पर और यह यहां पर गुजरात सबसे इधर है गुजरात पूरा पस्चिमी है और अरुनाचल परदेश पूरा पूर ही तो बताते हैं कि गुजरात और अरुनाचल परदेश में जो शूर्योदे होता है, उस शूर्योदेव में भी कितने का टाइम का फरक रहता है, दो गंटे का क्या रहता है, फरक रहता है, ठीक है, उसके बाद में भारतिय उपमादीप में सामिल देश कौन कौन से है, तो देखो भारत, पाकिस्तान, था क्षिन पान्गला अपडिस तो यह है ऊगया तो यह किस्में आपके भारती उत्री पूर्वी गोलार्द में इस्ती था यह तो आ पहले देख लिया था और भारत एक दक्षन Prab wastewater तो यह इलुख कोटेनेट भी आप से पूछ सकता है भारत कौन से गोलार्द में तो भारत। उत्री पूर्वी किलो मीटर जीरो लाइन है ना जीरो लाइन बोलते हैं त्रिपूरा और बांगलादेश के बीच में जो यह लाइन है इसको देखो जैसे की त्रिपूरा बांगलादेश यह यहां से शुरू ओके यह वाला तो त्रिपूरा बांगलादेश यह जो लाइन है इसको जीरो लाइ ठीक है और भारत की जल्य और इस्तलिय सीमा से लगए तीन देश हैं मियामार बांगलादेश और पाकिस्तान कैसे देखो यह पाकिस्तान है यह इधर देखो यह जल्य सीमा से लगवा है अब ब्लू कलर में मैं बताओं यह इस्तलिय सीमा से लगवा है तो यह पाकिस्तान ऐसी तो मियाममार बांगला देश और पाकिस्तान है वह भारत की जल्य और इस्तले शिमा दोनों से लगे वे देश है तो अब यह देखो यह मेप है इसको भी आप बहुत बढ़े तरीके से देख सकते हो यह नोट्स के साथ अटेच मिलता है इतने हाई कॉलिटी के नोट्स यह मैंने सारा का सारा कर दिया कंप्लीट यह अपना पहला ही टोपिक था पहला टोपिक और इस टोपिक का नाम था भारत का भोतिक परीचे जो भोगोलिक परीचे सोरी भोगोलिक परीचे तो यह भारत का जो भोगोलिक परीचे है वो इसी वीडियो के साथ कंप्लीट होता टोटल चार पार्ट में complete हुआ है और यह अपना चोथा पार्ट था लास्ट और इसे के साथ यह complete है अब जो पार्ट वन पार्ट टू फिर से सलाएंगे लेकिन अब topic कौन सा रहेगा अब topic रहेगा भारत के भोतिक परदेश भारत के भोतिक परदेश तो यह चार कलास के अंतर तो यह अपना यह topic complete हुआ है तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जे हिंग जे बारत